नमस्कार दोस्तों, मैं Ashish G Patle आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है बीएमसी के कर्मचारियों के लिए और उसी के साथ में राज्य कर्मचारियों के लिए भी गुड न्यूज़ है कि उन सभी को सातवां वेतन आयोग का जो पेमेंट है वो बहुत ही जल्द उनके अकाउंट में क्रेडिट होने वाला है। दोस्तों, उससे संबंधित एक परिपत्रक आया हुआ है और वही पत्र, परिपत्रक के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, ये परिपत्रक के ऊपर आप बताने का कारण ये है कि बहुत सारे लोगों को लग रहा था कि पेमेंट अभी जो आने वाली है मार्च की पेमेंट अप्रैल में, तो बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि पेमेंट अब नहीं आने वाली है और उनमें निराशा उत्पन्न हो गई थी। तो दोस्तों, मैं इसको आपको थोड़ा बताने की कोशिश करूंगा कि पेमेंट आने वाली है या नहीं आने वाली है। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि पेमेंट आने वाली है या नहीं आने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में अगर वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए हम इसकी माहिती देखते हैं। तो दोस्तों, इस परिपत्रक का विषय है सातवां वेतन आयोगाच्या अनुषंगाने वेतन आकारणी व थकबाकी बाबत। मतलब कि सातवां वेतन जो है वो अभी आने वाला है और उसकी थकबाकी किस तरह से आने वाली है उसके बारे में परिपत्रक आया हुआ है। तो इसका जो पहला जो पैराग्राफ है उसमें उन्होंने कहा है कि एक एक दो हज़ार सोलह से इकतीस बारह दो हज़ार अठारह, ये छत्तीस महीने का जो कैलकुलेशन है, उन्होंने जो उनके पास एचआर डिपार्टमेंट में जो उनकी माहिती थी उसके अनुसार उन्होंने निकाल करके उनका बीस प्रतिशत जो रकम है वो पहला टप्पा फरवरी के जो पेमेंट थी उसमें हम सभी को, मतलब आप सभी को मिल चुकी है। तो दोस्तों, उसी के साथ उन्होंने दूसरे पैराग्राफ में उन्होंने बताया है कि अभी इसी के हिसाब से जो है कि एक एक दो हज़ार उन्नीस की जो आपकी पेमेंट है उसमें जो मूल वेतन प्लस वेतन श्रेणी मतलब जीआरपी मिला करके उसका जो फिटमेंट फैक्टर दो पॉइंट पाँच सात से उसको गुना करने के बाद जो आपकी बेसिक बनेगी उसके ऊपर महंगाई भत्ता और साथ में आपका घर भाड़ा मतलब HRA ये मिला करके जो पेमेंट बनेगा वो आप मार्च की पेमेंट है और उसी के साथ जनवरी फरवरी के जो थकबाकी है वो आपको अप्रैल के महीने में क्रेडिट होने वाला है। तो ये आपके लिए एक गुड न्यूज़ है। साथ में तो दोस्तों, यहाँ पे लोगों में जो गैर समझ हो रहा था वो ये है कि कुछ लोगों को जो पेमेंट नहीं आने वाला है उसका कारण ये है, उन्होंने यहाँ पे बताया है कि एक एक दो हज़ार सोलह से लेकर इकतीस बारह दो हज़ार अठारह तक अगर कोई निलंबित हुआ है और साथ में अगर कोई गैर हाजिर रहता है तो ऐसे कर्मचारियों को पेमेंट नहीं आ सकती है और साथ में उनकी परिगणना तो हो गई है, लेकिन उसके लिए उन्हें और थकबाकी के लिए उनको जो उनकी जो खाता है या जो उनको विभाग है उनको वहां पे जाके संपर्क करना होगा, तभी उनको थकबाकी मिलेगी और उनका पेमेंट आने की संभावना है। दोस्तों, उसके बाद के उन्होंने कॉलम में कॉलम ये जो पैराग्राफ नंबर चौथा है वहां पे उन्होंने बहुत ही प्यार से समझाया है कि जो निलंबन वाले हैं या साथ में जो गैर हाजिर वाले हैं वो लोग उन्हें बार-बार फ़ोन के द्वारा या फिर संपर्क खुद आके करते हैं या पत्र के द्वारा वो लोग बार-बार संपर्क कर रहे हैं और उनकी जो समस्या है वो बार-बार पूछ रहे हैं और इसके कारण और जो मानव संसाधन जो विभाग है उनको जो है परेशानी हो रही है, ये सब परिगणना करने में या उनके कामकाज में बहुत कठिनाई है वो लोग महसूस कर रहे हैं। और इसलिए उन्होंने कहा है कि उनकी जो भी समस्या है वो पहले उनके विभाग स्तरीय पर उनकी जो भी समस्या है उनका निराकरण कर लिया जाए, उसके बाद अगर वो समस्या वहाँ पे सॉल्व नहीं होती है तभी वो मानव संसाधन विभाग के पास आए। इस तरह से उन्होंने यहाँ पे बताया है। दोस्तों उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण एक मुद्दा है वो है कि एचआर डिपार्टमेंट में कहा है कि अभी तक महानगर पालिका में किसी भी प्रकार का वेतन मैट्रिक अभी निश्चित नहीं हुआ है और इसके कारण पेमेंट कितना आएगा और उसका एरियर्स कितना बनेगा ये अभी तक निश्चित नहीं होने के कारण जो एक्चुअल एरियर्स कितना बनने वाला है ये अभी तक निश्चित नहीं हुआ है। और इसीलिए जो पेमेंट है छत्तीस महीने का जो थकबाकी है वो उसका जो मिलने वाला जो आखिरी टप्पा है उसमें आपको अगर आपका पेमेंट ज़्यादा होता है तो एरियर्स बढ़ने की संभावना है, अगर आपका पेमेंट कम होता है नए वेतन मैट्रिक के अनुसार तो आपको उस जो आखिरी हफ्ता जो मिलने वाला है पांचवा टप्पा, उस टप्पे में से आपको पेमेंट काट के आपके अकाउंट में आने की संभावना है। दोस्तों उसी के साथ उन्होंने दूसरा महत्वपूर्ण यहाँ पे एक मुद्दा बताया है कि जब तक वेतन मैट्रिक निश्चित नहीं हो जाती तब तक आपको जो रजा प्रवास भत्ता है, मतलब जो आपको दो साल में एक बार जो प्रवास भत्ता मिलता है वो आपको नहीं दिया जाएगा जब तक वेतन मैट्रिक निश्चित नहीं हो जाती। क्योंकि दोस्तों अभी आपने देखा है कि किसी को 6000, किसी को 9000, किसी को 8000, किसी को 12000 इस तरह से मिलता था, लेकिन सातवें वेतन आयोग के अनुसार अभी तक ये निश्चित नहीं हुआ है कि कितना देना चाहिए, कितने ग्रेड वाले को क्या मिलना चाहिए, ये निश्चित नहीं होने के कारण ये जो दो साल में जो आपको प्रवास भत्ता मिलता है वो अभी नहीं दिया जाएगा। बस यही बात यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे क्लियर किया हुआ है। तो दोस्तों ये थी इसकी माहिती। और तो आप सभी को मार्च का जो पेमेंट है वो अप्रैल में आने वाला है, ये आपके लिए गुड न्यूज़ है। और दोस्तों इसी के साथ राज्य स्तरीय वाले जो कर्मचारी है उनके लिए भी गुड न्यूज़ है। तो चलो हम लोग वो समाचार भी देख लेते हैं कि क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे आ, ये आज के पेपर की कटिंग है, इसमें आया हुआ है मार्च महिन्याचे पगार सातव्या वेतन आयोगानुसारच। म्हणजे मतलब इसका ये है कि जो कर्मचारी है उनको जो मार्च का पेमेंट है वो अभी अप्रैल में आने वाला है। और साथ में यहाँ पे लिखा हुआ है कि जनवरी और फरवरी महीने का जो पेमेंट है वो भी उनका फर्क यानी थकबाकी आपको मार्च महीने के जो पेमेंट के साथ अप्रैल महीने में आने वाला है। तो इस तरह से बीएमसी और बीएमसी के साथ साथ जो राज्य कर्मचारी है उन सभी के लिए गुड न्यूज है कि उन सभी का पेमेंट अभी सातवें वेतन आयोग के अनुसार अप्रैल महीने में क्रेडिट होने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए लेकर आते रहता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, जय महाराष्ट्र।